principle of focus and focal length in lens आज हम focus और focal length करेंगे साथ में इसके rules भी करेंगे ठीक है तो दिखते हैं सबसे पहले focus और focal length क्या होती है हमने convex lens लिया है ठीक है इस lens में ये तो है हमारी principle axis principle axis है अब जो convex lens है वो क्या करता है converging करता है light को converge करता है और एक point पे लाके मिला देता है ये होता है convex lens और concave lens क्या करता है इनको फैला देता है ये फर्क है ठीक है divergen करता है वो तो जो principle focus जो होगा अगर एक incident ray जा रही है lens में से तो वो क्या होगी उसमें reflection होईगी वो diverge करेगा किसी एक particular point पे लाके रे को ठीक है तो इस तरह से ही अगर एक और रे जा रही है माली जी पैलल जो रे जो की पैलल जा रही है ये lens के center तक पैलल जा रही है और ये भी यहां पे आके मिल जाएगी यानि यह होती है convergence जैकि दो रे आई और यहां पे reflect होके एक point पे आके मिल गई इन्हें बोलते है converging lens जो की convex lens होता है अब यहां पे जो principal focus होगा जो focus होगा converging lens का वो point जहां पे जो beam होती है light की एक देक तो रे बोलते हैं दो या दो से जादा हो जाए तो beam बोलते हैं जो beam of light जो की principal axis के panel में जा रही थी वो reflect होगी एक particular point पर आके मिल जाएगी इस point को f2 बोलेंगे f2 क्यों बोलेंगे क्योंकि जो यह lens होते हैं इसमें दो focus होते हैं जो हमारे left hand side वाला होता है उसे f1 बोलते हैं जो right hand side वाला होता है उसे f2 बोलते हैं तो यह यहां से जाएंगी और यहां पे आके मिल जाएंगी तो यह होगा focus point इस point को जहाँ पर reconverge हो रही है वो होगा focus point ठीक है और यहाँ से अब यह focus point है इसे focal length क्या है center ओ से लेकर f2 तक का जो distance होगा उसे बोलेंगे focal length जो कि small f से denote किया जाएगा अब f2 f2 जो होती है वो positive में ली जाती है मैंने sign convergence जब इसकी कराई थी कि जब ray of light की direction में कोई चीज होती है उसे positive में लेते हैं या फिर दूसरे form में यह कहा सके इस lens के right hand side वाले चीज़े सारी positive में होगी left hand side वाले सारी negative में होगी ये भी आप बोल सकते हो तो इसकी जो focal length है इसको small f से denote गिया जाएगा जो focal length होगी converging lens की वह positive sign की होगी और जो focus होगा यह real होगा virtual नहीं होगा यह real होगा ठीक है अब next है जो konvex lens ने क्या किया है यह behave कर रहा है converging light को converge करने का next दूसरा होता है हमारा convex lens convex lens इस में हमारा convex lens तो यह रहा हम concave lens concave lens में क्या होता है कि हमारे पास यह होता है हमारा concave lens यानि कि center जो होता है वो thin होता है और edges जो होती है वो thick होती है अब इसमें same ऐसे ही incident rays बीम है जो light की एक यहां से जाएगी और एक यहां से जाएगी लेकिन यह क्या करेंगी यहां पे convex lens में तो यह converge हो रही है एक point पर आके मिल रही है बलकि concave में यह diverge होंगी यह क्या होंगी फैल जाएंगी center तक आएंगी और फिर फैल जाएंगी अब यह जो है इसका जो principal focus होगा वो कहां होगा oncade कारा है diverging कर रहा है light को light को फैल है तो इसकी जो beam of light जो principal axis के पैलल में जाती है रिफ्रेक्ट होथ के diverge हो जाती है φैल जाती है तो यह जो diverging rays है इनको हम बैक्वर्ड direction में ले के जाती है दोनों को और यह क्या है एक point पे मिल जाती है backward direction में इस point पे आके मिल रही है तो इस को बोलेंगे f1 मैंने पहले भुला था से दो फोकस होते हैं इसे पो performed is pop बोलेंगे यह पाइंट को फोकस पॉंट बोलेंगे यह पईंट है यह फोकस पॉइंट इस对 f1 से denote किया गया है अब center से लेकर center point हमारे O ही होता है दोंदों condition में center point से लेकर f1 focus point तका जो distance होता है उसे focal length बोलते है जिसे की small f से denote किया जाता है अब यह focal length होगी वो कहां से बनी है जो diverging raise है refract होके जो raise diverge हो रही है इनको backwards आके जो मिलाया गया है तो तब ये बन रही है तो इसका जो sign होगा वो negative होगा इसमें negative sign लेंगे क्योंकि ये क्या है left hand side पे है या फिर कहें कि opposite of incident रहे हैं इसी वज़ासे से negative लेंगे इसका sign convergence होगी वो negative में होगी और यहां पे जो focus है ये virtual होगा ये real नहीं होगा इसे हम कहेंगे virtual तो ये हमारा diverging lens के case में था जो concave lens होता है वो diverging गो flight करता है अब दूसरी condition F2 क्या है F2 हमारा focal point है F2 हमारा focal point है और distance जो होगा O से F के बीच में चाहे वो यहां से यहां ले F1 भी हमारा focal point है अब यहां से O से F2 के बीच में जो distance होगा उसे focal length बोलेगे और ये जो focus होगी वो real होगी next F1 हमारा focus point है और center O से लेकि F1 का जो distance होगा वो focal length होगी और इसे जो होगा ये जो focus होगा ये virtual होगा real और virtual मैपको करवा चुकी हूँ अब दूसरे देख लेते हैं कि जो lens होता है उसके दो focus होते हैं मैंने मैं पूरी वीडियो में यह बता रहे हूं कि lens के दो focus होते हैं अब एक lens जिस पे से इसके दो focus होगी एक तो होगा right side पे एक होता left side पे इसको f1 से denote किया जाएगा जिसे focus बोलेगे दूसरे को f2 से denote किया जाएगा जिसे principal focus बोलेगे ठीक है अब इस case में ले लेते हैं a और b जो कि जहां से हमारी reflection होगी वो point है a से b तक अब जो दो rays यहां से जाएगी convex lens में से तो पहलर जा रही है वो principal axis के तो f2 पर आके वो मिल जाती है अब देखिए a से b यहां पर आके वो refract हो रही है और f2 पर आके मिल रही है principal focus यह principal focus है ना तो principal focus पर आके मिल रही है जो कि right hand side में है ठीक है और जो दूसरा point होगा ना वो focus होगा f1 के respect में ठीक है अब next देखते हैं अब जहां पर देखिए सबसे important चीज है जरूरी नहीं है कि हम इसी को ही principal focus बोलेंगे यह जरूरी नहीं है मैं पहले ही बोल रहे हूं कि यह जरूरी नहीं है अब दूसरे condition अलग होगी यह रे जहां से रे पैलल में जाती है वो तो focus होता है और जहां पर मिलती है वो principal focus होता है अब इसी condition में opposite ले लेते हैं obviously अब ड्रे जो है वो दूसरे direction से जाएंगे माली जी यह यहां से जा रही है और f1 पर आके मिल रही है दूसरी रे भी यहां से गई और f1 पर आके मिली तो यह रे यहां से जाएगी और f1 पर आके मिलेंगी अब यह जो सारी rays है अब इस condition में f2 तो focus हो जाएगा और दूसरा principle focus हो जाएगा ठीक है ना अलग-अलग condition है जहां पर रे मिलेंगी वो principal focus होगा दूसरा focus होगा अब इ तक हम यहां पर मिल हाए है और यह यहां से पैलनल में जारे है तो यह आद कि प्रेंसिपल फॉकलम है तो है इस तरह से देखेंगे ज्यादव यही लेते हैं यहने कि लाठ और से तरफ जाती हुई ही लेते हैं आप जो और जो दोनों फोकस है यह इक्वल डिस्टेंस पे होते हैं जैसे कि अगर हम इसकी एक अक्टिविटी लेते हैं माले जी हमने एक सारी सारी है जो को पैलल में उपर से आरही है इन को एक point मिला कर मिला देगा तो यहाँ पर एक point show का जहाँ पर यह मिलेंगे अब अगर यहाँ पर support type का हमें कुछ दिखाई देता है इस lens निचे sheet paper वाइट कलर का support दिखाई देता है वो sun की image होती है अब इसमें छोटे से white color का support अब इसमें अगर हम distance के lens के distance को change करते है sheet paper के respect में तो उसी तरह से changes आते हैं हम उसे brightness और sharpness को set करते हैं कि एक particular image बने paper पे और अगर हम उसे कुछ time के लिए ऐसे ही रखते हैं तो उसकी brightness क्या होगी एक point पर बढ़ती चली जाती है और जब वो बढ़ती है तो कुछ time बाद एक sharpness changes आते हैं तो brightness और sharpness जब जादा होती है sheet पे तो वो क्या होती है वो paper वहीं से burn होने लग जाता है तो यहां से यह paper क्या होगा burn होने लग जाएगा तो इस तरह से इसे represent करते हैं अब next हम देखते हैं कि इसके rules क्या है यह तो हमारी activity हो गई इसके rules क्या क्या होते हैं सबसे पहला rule तो यह है जो हमारा convex lens के rules कर रहे है कि अगर कोई ray सीधी जा रही है lens में यानि कि principal axis यह principal axis के panel में जा रही है तो वो क्या होगी center से आके refract होगी और जब वो refract होगी जहां जिस point पे वो principal axis से मिलेगी वो होगा F2 point यानि कि focus point जोगा F2 दो focus होते है na F1 और F2 तो उसको F2 point पे वो आके यहां से incident आके यहां से F2 point से जाएगी यह rule number 1 represent करता है incident ray जब principal axis के parallel में जाएगी उसमें जो refracted ray होगी वो focus से pass होगी rule number 2 क्या है जब ray incident ray F1 से जाएगी देखे यहां से भी देखे जब वो जाए वो उपर जाए अगर नीचे से जाएगी तब भी वो F2 से ही pass होगी ठीक है यह rule number 2 है अब rule number 3 अगर incident ray ray of light अगर optical के center से जा रही है अगर वो center से जा रही है यहां से आके optic center पे आई तो इस time पे optical center से वो pass होगी और undeviated होगी मतलब कि कोई भी deviation नहीं आएगी वो ऐसे ही सीध ही निकल जाएगी कोई भी reflection नहीं आएगी अगर वो center से जाएगी उस condition में तो यह जो है rule number 3 होता है तो यहां पे focus है नहीं गई वो center से हुए center से ही pass होगी तो यह represent करता है rule number 3 को next rule क्या बताता है कि अगर ray f1 focus से जा रही है यानि कि माली जी हैं पे f1 focus है और f1 focus से जा रही है तो वो क्या होगी hunter से टकडा के parallel to principal axis जाएगी यानि कि अगर incident ray pass होगी focus से तो जो refracted ray होगी वो parallel होके principal parallel की passes के parallel में जाएगी तो यह हमारे अलग अलग rules होते हैं इनका ray diagram हम next topic में करेंगे thank you thank you for watching this video और जादा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पर हमें subscribe कर सकते हैं thank you